Hello friends, magical threadz में आपका स्वागत है। आज देखिए हम लड्डू गोपाल जी की ये क्रोशिया से ड्रेस बनाएंगे। और ये जो ड्रेस है ये मैंने जो समर का बारीक वाला क्रोशिया थ्रेड आता है उससे इसे बनाया है। और इस धागे से बनी हुई ड्रेस को आप लड्डू गोपाल जी को गर्मियों में भी पहना सकते हैं। सेवनटीन नंबर ये शेड है, सत्रह, रेड कलर है ये। देखिए बहुत से इसके शेड आते हैं। मैंने जो चोली की वीडियोस अपलोड की हैं उन सभी वीडियोस में मैंने इसे दिखाया है ताकि आपको पता चले कि इसके काफ़ी सारे शेड्स मिलते हैं। और इसके लिए देखिए मैंने बारह नंबर क्रोशिया हुक लिया है, टू पॉइंट फाइव एम एम इस तरह का ये क्रोशिया है। और अब बात करते हैं इसको आपने कहाँ से लेना है। बहुत से मुझे कमेंट मिले हैं कि मैम ये धागा जो है ये हम कहाँ से ले सकते हैं। तो आप इसे वूल शॉप से ले सकते हैं या फिर आप जैसे मैंने ये अमेज़ोन ओपन किया है यहाँ पर भी आप इसे ले सकते हैं ऑनलाइन। तो यहाँ पर आप देखिए Ganga hobby India crochet thread, इसे आप सर्च कर लें। ये देखिए ये यहाँ पर देखें ये अभी वूल की है आए सारे बॉल्स। ये देखिए ये जो मैंने अभी लिया है मेरे पास है, ये सेम बॉल यहाँ पर है। और ये वीडियो प्रमोशनल बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन आपको ये धागा नहीं मिलता इसलिए मैंने ये आपको इसे दिखाया है कि आप कहाँ से ले सकते हैं। ये देखिए इसे आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर इसके सभी शेड्स हैं, कोई भी शेड आप मंगवा सकते हैं। सेवेंटी, कोई सेवेंटी का देता है, कोई सेवेंटी फाइव का देता है, कोई एट्टी फाइव का देता है, एट्टी का ऐसे ये मिलता है। और यहाँ आप इसे यहाँ से ले सकते हैं अमेज़ोन पर, या फिर आप देखिए क्रोम को आप ओपन कर लें, यहाँ पर आप यही इसका लिखें हॉबी इंडिया क्रोशे थ्रेड करके लिखेंगे तो इसे आप यहाँ पर सर्च करें। ये देखिए ये Ganga hobby India crochet thread, इसको आप ओपन करेंगे, यहाँ पर देखिए इसके सारे शेड्स आपको मिलेंगे और साथ में शेड नंबर भी है, तो यहाँ से आप मंगवा सकते हैं। और ये सारे शेड्स मैंने आपको दिखाए हैं, जो मेरी वीडियो है चोली की वीडियो मैंने अभी अपलोड की है उन सभी उसमें मैंने सभी शेड्स दिखाए हैं। ये देखिए मैंने मेरा चैनल magical threadz ओपन किया है। अभी मैंने ये दस की, ये नौ की, आठ की, ये सात की, ये छः की, तो बाकी जो चोली रह गई है उसकी वीडियो भी अपलोड हो जाएगी। जैसे इसको मैंने ओपन किया, ये चोली की सभी वीडियोस में मैंने ये सारे शेड दिखाए हैं ताकि आपको आपको पता चले कि ये कितने कलर्स में मिलता है। काफ़ी सारे इसके शेड आते हैं। और ये जो ड्रेस है ये मैंने पाँच नंबर की चोली के बाद इसका घेरा बनाया है। पाँच नंबर की चोली की वीडियो अपलोड हो चुकी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी नंबर्स की जो चोली है वो भी आपको मिल जाएगी। कुछ की मैंने अपलोड कर दी है तो कुछ रह गई हैं। और जैसे मैंने यहाँ पर घेरा स्टार्ट किया है उसी तरह से आप बाकी नंबर्स में भी स्टार्ट कर सकते हैं। और इसके साथ ही देखिए अभी मैंने इस समर में ये भी एक ड्रेस नई अपलोड की है, इसको आप बना सकते हैं। देखिए इसको चाहे तो इसे बना सकते हैं। ड्रेसेस सारी बहुत प्यारी बनी है और ये सारी धागे की बनी हुई हैं। इसको आप समर में भी पहना सकते हैं लड्डू गोपाल जी को।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास पाँच नंबर लड्डू गोपाल जी की ड्रेस की चोली है और ये चोली मैंने क्रोशिया के धागे से बनाई है, जो समर वाला क्रोशिया थ्रेड आता है गर्मियों के लिए। इसमें मेरे मेरे पास देखिए टोटल छः रो हैं, एक दो तीन चार, चार के बाद हमने आर्म होल बनाया है, उसके बाद दो रो है, टोटल छः हैं। और चोली के लास्ट में थर्टी टू डबल क्रोशिया है, बत्तीस, आठ प्लस आठ सोलह ये है सिक्सटीन, और सिक्सटीन बैक साइड है सोलह, टोटल बत्तीस है थर्टी टू। तो अब मैंने यहाँ पर देखिए चोली को, इस चोली की देखिए वीडियो अपलोड हो गई है, ये वाली ये चोली है, लिंक आपको इसका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से देखकर चोली बना ले। अब हम घेरा बनाना स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर देखिए मैंने चोली को ज्वाइन किया, ये देखिए ये जो हमारी थर्ड चेन है, एक दो तीन, थर्ड चेन में स्लिप स्टिच से इस तरह से ज्वाइन किया। फिर नेक्स्ट में स्लिप स्टिच बनाकर आर्म होल तक जाएंगे, ये तीन बार बनाया, अभी देखिए ये चार बार बनाया, पाँच छः, स्लिप स्टिच स्टिच जब भी हम बनाएंगे ये वाला फंदा हमारा, ये देखिए ये वाला फंदा इस तरह से थोड़ा बड़ा होना चाहिए, नहीं तो यहाँ से फिर ड्रेस खींच जाती है। देखिए ये हमारा इस साइड वाला फ्रंट साइड वाला लास्ट डबल क्रोशिया है, इसके ऊपर तक आए हैं हमने, ये बैक साइड जो पहला डबल क्रोशिया है वहाँ तक हम जाएंगे। अब यहाँ पर मैंने तीन चेन लिए, तीन चेन लेकर इसी जगह हम इसी चेन में एक बार मैंने डबल क्रोशिया किया। जो ये तीन की चेन है इसको एक डबल क्रोशिया हम काउंट करते हैं और एक हमने डबल क्रोशिया बनाया, टोटल मेरे पास दो स्टिच हो गए, दो डबल क्रोशिया हो गए। अब नेक्स्ट में फिर से दो बनाएंगे, हर चेन में दो डबल क्रोशिया करेंगे, राउंड को कंप्लीट करेंगे। बत्तीस है तो ये मेरे पास चौंसठ हो जाएंगे, सिक्सटी फोर। देखिए ये दो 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 दो, लास्ट में भी देखिए दो बना लेंगे, ये हमारी लास्ट चेन है। अब हमने ज्वाइन करना है एक दो तीन, थर्ड चेन में स्लिप स्टिच से राउंड को ज्वाइन किया, हर बार इसी तरह से करेंगे। इसके बाद देखिए ये हमारे पास दो दो हैं, ये दो है, फिर ये दो है, एक ही चेन में बनाई है। अब हमने चेन के ऊपर नहीं करना, ये दो के बाद जो ये बीच में स्पेस है उस उसमें बनाएंगे, फिर ये दो है, दो के बाद यहाँ स्पेस में बनाएंगे। तो यहाँ स्पेस तक आने के लिए हम स्लिप स्टिच बनाएंगे एक नेक्स्ट चेन में।
फिर देखिए ये जो बीच में, ये दो के बाद बीच में जो होल है यहाँ पर भी स्लिप स्टिच किया। अब यहाँ से हमने स्टार्ट किया, दो तीन हमने चेन लिए, इसी जगह यहाँ पर डबल क्रोशिया किया। इसके बाद देखिए धागा लिया, फिर ये वाले दो स्किप करेंगे, बाद में जो ये होल है यहाँ पर बनाएंगे एक और ये दो। फिर देखिए ये दो स्किप करेंगे, जो इकट्ठे एक ही चेन में है इनको स्किप किया, नेक्स्ट होल में हमने दो डबल क्रोशिया किए। दो दो डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे, राउंड को कंप्लीट करेंगे। ये देखिए सेम राउंड जो हमने पहला राउंड बनाया था सेम राउंड रिपीट किया है। इसमें भी दो दो बनाए थे, इसमें भी दो दो बनाए हैं, लेकिन ये मैंने चेन के ऊपर नहीं बनाया, बीच में होल में बनाया है जो स्पेस है बीच में। तो अब हम मैंने इसे ज्वाइन किया एक दो तीन थर्ड चेन में स्लिप स्टिच से। फिर से देखिए नेक्स्ट राउंड स्टार्ट करेंगे, नेक्स्ट चेन में हमने स्लिप स्टिच बनाया। हमने ये यहाँ पर जो स्पेस है दो के बाद वहाँ पर हमने स्टार्ट करना है। यहाँ पर शुरू में जितने भी होंगे, अगर तीन है तो यहाँ पर तीन बार इस तरह से, जैसे एक बार भी मैंने और बनाया, फिर यहाँ पर बनाया, अगर यहाँ पर तीन होते तो एक और बनता स्लिप स्टिच। ठीक है, स्पेस तक हमने स्लिप स्टिच किया। फिर से देख लें एक बार राउंड किस तरह से बनाना है, क्योंकि इसके बाद फिर मैं आपको थोड़ी ड्रेस बड़ी करके ही दिखाऊंगी। तो ज्वाइन करना आप एक बार फिर से देख लें। दो बनाए मैंने लास्ट में, थर्ड चेन में स्लिप स्टिच किया। इसके बाद देखिए मेरे पास एक डबल क्रोशिया है, ये तीन की चेन के बाद एक है। अगर जब हम नेक्स्ट राउंड बनाएंगे तो उसमें हो सकता है यहाँ पर दो डबल क्रोशिया हो चेन के साथ, तो फिर आपको दो बार स्लिप स्टिच बनाना पड़ेगा। तो चेन के ऊपर बनाया, नेक्स्ट वाले के ऊपर बनाया, फिर ये स्पेस है जो यहाँ तक आएंगे, मतलब आपने ये होल तक आना है स्लिप स्टिच बनाकर। एक दो तीन चेन लिए। अभी मैंने दो राउंड बनाए हैं, दोनों में सेम स्टिच रखे हैं। इस राउंड में भी मैं सेम स्टिच रखूंगी, दो दो डबल क्रोशिया करते जाएंगे, कोई इंक्रीज नहीं करेंगे। दो हमने डबल क्रोशिया बनाए, फिर नेक्स्ट स्पेस है जो यहाँ पर दो बनाएंगे, यहाँ पर दो बनाएंगे। तो इस तरह से बनाकर राउंड को कंप्लीट करेंगे। इसके बाद थोड़ा सा मैं आपको घेरा बना के बताती हूँ। देखिए यहाँ पर देखिए ये मेरे तीन राउंड है, इसमें भी दो हैं, इसमें भी दो हैं, इसमें भी दो हैं। इसके बाद जो मैं बनाऊंगी उसमें मैं तीन रखूंगी, फिर तीन रखूंगी। ये जो हमने दो डबल क्रोशिया बनाए हैं, फिर नेक्स्ट में मैं तीन बनाऊंगी, फिर उसके बाद वाले में भी तीन बनाऊंगी, फिर उसके बाद वाले में चार बनाऊंगी। तो मैं बना के आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए छः राउंड मैंने बना लिए हैं, चोली की किनारी भी बना दी है। किस तरह से बनाए हैं वो आप देख लें। ये देखिए ये हमारा पहला राउंड है, इसमें दो दो डबल क्रोशिया हैं, बिल्कुल स्टार्ट वाला। ये देखिए यहाँ पर एक एक है, ये चोली का लास्ट राउंड है। इसके बाद ये पहला हमारा घेरे का राउंड है, तो इसमें दो हैं, इसमें दो हैं, इसमें दो हैं, तीन में हमने दो दो डबल क्रोशिया रखे हैं। फिर ये फोर्थ में हमने एक दो तीन बनाए हैं, फिफ्थ में एक दो तीन बनाए हैं और सिक्स्थ में हमने चार बनाए हैं। ये देखिए चार बनाए हैं, एक दो तीन चार, लेकिन दो बनाने के बाद बीच में एक चेन भी ली है। तो इस तरह से मैंने छः राउंड कंप्लीट किए हैं, मतलब चार की कली बनाई है। ये देखिए एक मैं आपको कली बना के बता देती हूँ। ये देखिए हमने दो डबल क्रोशिया, एक चेन, दो डबल क्रोशिया बनाए। इसके बाद हमने यहाँ पर कोई चेन नहीं लेनी, धागा लिया, ये सेंटर में चार की कली बनानी है, एक और ये दो, एक चेन, फिर दो और बना लेंगे, चार की कली बनाई। इसके बाद देखिए एक दो तीन, थर्ड चेन में हमने स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया, नेक्स्ट में स्लिप स्टिच बनाया। अब ये हमने सेंटर तक जाना है कली के, यहाँ से हम रेड कलर स्टार्ट करेंगे। देखिए ये जो हमारी बीच में कली के बीच में हमने चेन ली हुई है वहाँ पर स्लिप स्टिच किया। इसके बाद यहाँ से हमने स्टार्ट किया राउंड, तीन चेन लिए, एक दो तीन, तीन चेन लिए, यहाँ पर हमने डबल क्रोशिया किया। तो ये मेरे पास दो डबल क्रोशिया काउंट होंगे। इसके बाद एक चेन ली, फिर देखिए यहाँ पर सेंटर में दो बनाए, एक, एक और, फिर एक चेन ली। फिर देखिए ये कली के सेंटर में बनाएंगे, दो दो डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक चेन लेंगे। देखिए यहाँ पर बनेगा, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ। राउंड को कंप्लीट करेंगे इसी तरह से, एक चेन। राउंड देखिए कंप्लीट कर लिया मैंने। अभी आप देखेंगे तो हल्का सा ये यहाँ से उठता है, मतलब रेड वाले में हमारे फंदे थोड़े ज़्यादा हैं, लेकिन उसकी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट जो हम राउंड बनाएंगे उसमें हमने कोई स्टिच इंक्रीज़ नहीं करना, तो ये जो अपने आप ठीक हो जाएगा। यहाँ पर मैंने एक दो डबल क्रोशिया, एक चेन और एक दो तीन, थर्ड चेन में हमने ज्वाइन किया स्लिप स्टिच से। फिर नेक्स्ट में बनाया slip stitch, white colour start करेंगे।
सेम राउंड हमने रिपीट करना है, कोई स्टिच इंक्रीज नहीं करना। होल में स्लिप स्टिच किया, यहाँ पर हम तीन चेन लेंगे, तीन चेन लेकर यहाँ पर मैंने डबल क्रोशिया किया, तो ये मेरे दो डबल क्रोशिया हो गए। इसके बाद एक चेन, जैसे रेड बनाया था राउंड सेम उसी तरह से दो डबल क्रोशिया, एक और ये दो, दो डबल क्रोशिया, एक चेन, फिर दो डबल क्रोशिया, सेम राउंड रिपीट करेंगे। एक चेन, एक और ये दो, फिर एक चेन, तो कंप्लीट करेंगे इसी तरह से। राउंड देखिए मैंने कंप्लीट कर लिया है। एक चेन ली, लास्ट में यहाँ पर बनाएंगे दो डबल क्रोशिया। एक बात देखिए, ये देखिए यहाँ पर जित यहाँ से लेके यहाँ तक जितने मैंने डबल क्रोशिया बनाए हैं, जितने भी राउंड बनाए हैं, उसमें मैंने नॉर्मल साइज़ का डबल क्रोशिया बनाया है, लेकिन ये रेड और वाइट वाले में मैंने थोड़ा लेंथी बनाया है, थोड़ा लंबा डबल क्रोशिया बनाया है इस तरह से। देखिए थोड़ा सा ऐसे बड़ा धागा रख के फिर बनाया है, इसलिए ये दो लास्ट वाले राउंड में हमारे लंबे लंबे स्टिच आए हैं। एक चेन ली, लास्ट में ज्वाइन करेंगे, एक दो तीन, थर्ड चेन में ज्वाइन किया, फिर नेक्स्ट में बनाया स्लिप स्टिच, फिर यहाँ पर रेड कलर स्टार्ट करेंगे, होल में बनाया स्लिप स्टिच, यहाँ से फिर से स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट राउंड। तीन चेन लिए, इसी जगह मैंने डबल क्रोशिया किया, फिर देखिए एक चेन, फिर नेक्स्ट में सेम राउंड रिपीट करेंगे, कोई इंक्रीज़ नहीं करेंगे। तीन राउंड मतलब मैंने सेम बनाए हैं। ये देखिए एक चेन, यहाँ पर दो डबल क्रोशिया, डबल क्रोशिया इस तरह से छोटी साइज़ का मैंने नहीं बनाया, थोड़ा सा ऐसे बड़ा बनाया है, थोड़ा खुले हाथ से बनाइए डबल क्रोशिया। फिर एक चेन, दो डबल क्रोशिया, कंप्लीट करेंगे राउंड को, फिर एक चेन। ये तीनों राउंड हमारे सेम है, बीच में दो डबल क्रोशिया के बाद एक चेन है। राउंड देखिए कंप्लीट कर लिया, ज्वाइन करेंगे, दो डबल क्रोशिया बनाए, इसके बाद एक चेन, दो तीन, थर्ड चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया, नेक्स्ट में हमने स्लिप स्टिच किया, फिर हम वाइट कलर स्टार्ट करेंगे। होल में यहाँ पर फिर से वाइट से बनाया स्लिप स्टिच। अब यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया करना है इसी जगह, तो पहले हमने एक चेन ली, एक चेन लेकर यहाँ पर मैंने सिंगल क्रोशिया किया। इसके बाद देखिए एक दो तीन चार चेन लिए, चार चेन लेकर यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया किया, एक दो तीन चार चेन सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन चार चेन सिंगल क्रोशिया। तो राउंड को कंप्लीट करेंगे। राउंड को देखिए ज्वाइन करेंगे। एक दो तीन चार चेन लिए, चार चेन लेकर ये जो हमने सिंगल क्रोशिया किया था, सिंगल क्रोशिया की चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया। अब ये होल में जाएंगे, ये जो हमारे पास स्पेस है यहाँ पर स्लिप स्टिच बनाया, फिर से यहाँ से हम शुरू करेंगे। तीन हमने चेन लिए, तीन चेन लेकर यहाँ पर हम सात डबल क्रोशिया बनाएंगे। सात डबल क्रोशिया और तीन की चेन, तो ये टोटल आठ हो जाएंगे। एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एट डबल क्रोशिया बनाए हमने। यहाँ पर हमने देखिए सिंगल क्रोशिया से इस तरह से ज्वाइन किया। इसके बाद एक दो तीन चेन लिए, तीन चेन लेकर नेक्स्ट होल में हमने फिर से सिंगल क्रोशिया किया। इसके बाद धागा लिया, फिर नेक्स्ट होल में यहाँ पर फिर से हम आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ डबल क्रोशिया किए। नेक्स्ट होल में यहाँ पर सिंगल क्रोशिया किया। इसके बाद एक दो तीन चेन लिए, फिर नेक्स्ट होल में सिंगल क्रोशिया किया। इसके बाद फिर से हमने धागा लिया और यहाँ पर हम आठ डबल क्रोशिया बनाएंगे। कंप्लीट करेंगे राउंड को। तो राउंड देखिए कंप्लीट हो गया। ज्वाइन करेंगे। आठ यहाँ पर मैंने डबल क्रोशिया किए, यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया किया। इसके बाद तीन चेन लिए, नेक्स्ट होल में सिंगल क्रोशिया किया और उसके बाद हम ज्वाइन करेंगे एक दो तीन थर्ड चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया। इसके बाद देखिए हमने चार चेन लेनी है, एक दो तीन चार, चार चेन ली, धागा लिया। ये देखिए ये हमारी तीन की चेन है जहाँ पर हमने ज्वाइन किया है। इस चेन के बाद नेक्स्ट चेन, नेक्स्ट जो डबल क्रोशिया है, देखिए ये तीन की चेन है, उसके बाद डबल क्रोशिया है। डबल क्रोशिया की चेन में मैंने डबल क्रोशिया किया।
इसके बाद देखिए एक चेन ली, फिर नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बनाया, फिर एक चेन ली, फिर नेक्स्ट चेन में डबल क्रोशिया बनाया। डबल क्रोशिया के बाद हम एक चेन लेते हैं, इसीलिए हमने शुरू में इस बार चार चेन ली है। फिर एक डबल क्रोशिया, एक चेन, एक डबल क्रोशिया, एक chain, double crochet, chain, double crochet. ये देखिए ये हमारा लास्ट वाला डबल क्रोशिया है जिसके ऊपर मैंने डबल क्रोशिया किया। इसके बाद ये जो सेंटर में हमने तीन चेन लिए थे, यहाँ पर मैंने सिंगल क्रोशिया किया, फिर धागा लिया। इसके बाद देखिए ये हमारा जो डबल क्रोशिया है इसकी चेन में बनाएंगे। यहाँ पर हमने डबल क्रोशिया बनाया, फिर डबल क्रोशिया बनाने के बाद फिर हमने चेन ली, फिर नेक्स्ट में डबल क्रोशिया किया, chain, double crochet, chain, double crochet, chain, double crochet, chain, double crochet, फिर चेन ली, डबल क्रोशिया, फिर चेन ली। ये लास्ट हमारे पास देखिए डबल क्रोशिया है ये वाला, इसकी चेन में बनाया। तो टोटल देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हमारे पास थे तो आठ ही मैंने बनाए हैं। तो इसके बाद हमने ज्वाइन करना है यहाँ पर, फिर हमने धागा लिया, फिर नेक्स्ट में जाएंगे। ये देखिए ये हमारा पहला डबल क्रोशिया है ये वाला, इसकी चेन में बनाएंगे डबल क्रोशिया, फिर चेन। तो इसी तरह से ये वाला राउंड हम कंप्लीट करेंगे। डबल क्रोशिया के बाद एक चेन लेंगे, देखिए ये इस तरह से दिखेगा। राउंड देखिए कंप्लीट हो गया, ज्वाइन करेंगे। ये देखिए ये हमारा लास्ट डबल क्रोशिया है, इसकी चेन में मैंने ये डबल क्रोशिया किया और इसके बाद ये जो तीन की चेन है यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया बनाया और एक दो तीन थर्ड चेन में, यहाँ पर शुरू में हमने चार चेन ली थी, एक दो तीन, थर्ड चेन में हम ज्वाइन करेंगे, फोर्थ चेन में ज्वाइन नहीं करना स्लिप स्टिच से। इसके बाद देखिए इसके बाद ये जो ये तीन की चेन के बाद जो होल है यहाँ पर हम रेड कलर से, ये देखिए पहले हमने इस तरह से फंदे में से रेड कलर निकाल लिया। अब यहाँ पर ये तीन की चेन जो शुरू में चार चेन ली थी ये उसके बाद वाला ये होल है, यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया किया पहला। इसके बाद देखिए एक दो तीन चेन लिए, तीन चेन लेकर ये जो हमारे दो ऊपर वाले सिंगल क्रोशिया के धागे हैं इनको लेकर हमने यहाँ पर सिंगल क्रोशिया किया। फिर नेक्स्ट होल में जाएंगे, सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर एक दो तीन चेन लिए, सिंगल क्रोशिया के दो हमने इस तरह से धागे उठा लिए, यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया बनाया। फिर नेक्स्ट होल में सिंगल क्रोशिया किया, उसके बाद फिर एक दो तीन चेन इस तरह से बनाते जाएंगे। नेक्स्ट होल में सिंगल क्रोशिया किया, एक दो तीन, नेक्स्ट होल में ज्वाइन करेंगे सिंगल क्रोशिया से, एक दो तीन, फिर नेक्स्ट होल में बनाया दो तीन। फिर देखिए ये हमारा लास्ट होल है जहाँ पर हमने ये सिंगल क्रोशिया बनाया। ऊपर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः आएंगे, यहाँ पर मैंने सिंगल क्रोशिया किया। इसके बाद देखिए ये हमारा सिंगल आ, सिंगल क्रोशिया है सेंटर में, ये तीन की चेन के ऊपर जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाया था ये वो आ गया। अब इस सिंगल क्रोशिया के नीचे ये जो सिंगल क्रोशिया है इसको उठाएंगे और यहाँ पर ये मैंने धागा लिया, यहाँ पर इस तरह से फ्रंट पोस्ट की तरह मैंने सिंगल क्रोशिया को लिया और यहाँ पर ऐसे बनाएंगे। ये तीन है, फर्स्ट टू निकाल दिया, फिर दो से एक किया। इसके बाद देखिए नेक्स्ट हमारे पास ये जो आठ डबल क्रोशिया हैं, देखिए ये हमारा पहला डबल क्रोशिया है। डबल क्रोशिया के बाद यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया बनाया, उसके बाद फिर उसी तरह से एक दो तीन, तीन चेन लेकर यहाँ पर सिंगल क्रोशिया करेंगे, फिर नेक्स्ट होल में जाएंगे, फिर हमने तीन चेन लिए, फिर ये सिंगल क्रोशिया किया, फिर नेक्स्ट होल में गए, एक दो तीन, फिर नेक्स्ट होल में सिंगल क्रोशिया किया, एक दो तीन, तीन चेन लेकर ये दो धागे उठाकर हमने सिंगल क्रोशिया करना है, फिर नेक्स्ट होल में सिंगल क्रोशिया से ही ज्वाइन करना है। देखिए ये हमारा लास्ट होल है जहाँ पर हमने ज्वाइन किया। ऊपर देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, अब यहाँ पर हमने ज्वाइन किया है। इसके बाद हमारे पास सिंगल क्रोशिया है। इस सिंगल क्रोशिया के नीचे वाले सिंगल क्रोशिया में हम इस तरह से फ्रंट पोस्ट करेंगे।
फिर इसके बाद ये हमारे पास ये जो आठ है, तो ये पहला हमारा जो डबल क्रोशिया है, ये देखिए ये हमारी नीचे देखिए तीन की चेन है, इसके बाद यहाँ पर नहीं बनेगा। ये हमारा पहला जो डबल क्रोशिया है, इसके बाद हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। एक दो तीन, तो इसी तरह से हम कंप्लीट करेंगे इसे बना के राउंड को। राउंड को ज्वाइन करेंगे। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः बना लिए मैंने। अब देखिए हमने धागा लिया, ज्वाइन देखिए कहाँ पर करना है, ये लास्ट वाले होल में, ये लास्ट डबल क्रोशिया है, उससे पहले वाले तक मैंने बना लिया। अब ये जो हमारा सिंगल क्रोशिया है यहाँ से इसे इस तरह से लेंगे और यहाँ पर हम फ्रंट पोस्ट बनाएंगे। अब ये जो हमारा पहला सिंगल क्रोशिया है इसकी चेन में स्लिप स्टिच से राउंड को ज्वाइन करेंगे, एक चेन लेंगे और धागा काट देंगे। ये देखिए ड्रेस देखिए कंप्लीट हो गई है और बहुत ही सुंदर ड्रेस बनी है। और बनाने के बाद आप एक बार इस तरह से इसे सेट कर लें खींच के थोड़ा थोड़ा, तो ये शेप में आ जाएंगी इसकी सारी पत्तियाँ। और ये जो ड्रेस है ये मैंने पाँच नंबर की चोली के ऊपर बनाई है। इसी तरह से आप बाकी नंबर्स में भी बना सकते हैं। सभी साइज़ की चोली की वीडियो मेरे चैनल पर है और वहाँ से देखकर आप चोली बना लें। बाद में जैसे हमने यहाँ पर घेरा स्टार्ट किया है उसी तरह से आप स्टार्ट कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.